Hello everyone, I am Komal Sharma. Welcome to our channel Study MLT. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Immunity के बारे में। Immunity है क्या? ज़्यादातर लोगों से आपने सुना होगा ऐसा कहते हैं कि ये खाओ इससे Immunity बूस्ट होगी, ये खाना चाहिए इससे आपकी Immunity स्ट्रांग होगी। तो असल में Immunity है क्या? Immunity होती है हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता, यानी कि किसी भी डिजीज से या किसी भी डिजीज कॉजिंग ऑर्गेनिज्म से हमारे शरीर के लड़ने की क्षमता को हम Immunity कहते हैं। अब ये Immunity कितने प्रकार की होती है और ये किन-किन चीज़ों में हेल्प करती है, आइए जानते हैं इसके बारे में। Immunity, Immunity होती क्या है? So it is the capability of multicellular organism to resist harmful microorganism. किसी भी हार्मफुल microorganism को रेजिस्ट करने की कैपेबिलिटी को Immunity कह रहे हैं हम। किसी भी हार्मफुल ऑर्गेनिज्म का मतलब क्या है? कोई भी pathogen, it can be bacteria, virus, fungus या कोई भी ऐसा छोटा सा microorganism जो कि आपको हार्म कर सकता है, आपको डिजीज कॉज कर सकता है, उससे आपकी बॉडी जो लड़ती है उस क्षमता को कहते हैं Immunity. अब इम्यून सिस्टम पे आते हैं। इम्यून सिस्टम क्या होता है? हमारी बॉडी के अंदर ही कुछ-कुछ ऐसे ऑर्गन्स हैं जो कि पूरे मिलके एक सिस्टम बनाते हैं, जिसका काम होता है बाहर की आई हुई किसी भी चीज़ों को जो आपको नुकसान पहुंचाने वाली है उससे लड़के आपको प्रो-, प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना। तो इसमें से मेन होते हैं W B C, white blood cells, और इनको ल्यूकोसाइट भी कहा जाता है, lymphatic system, spleen and thymus. अब यहाँ पिक्चर देख लीजिए, यहाँ पर जो है टॉन्सिल्स प्रेजेंट होते हैं, ये भी हेल्प करते हैं आपको Immunity प्रोवाइड करने में। फिर यहाँ पर ये जो थाइमस ग्लैंड है ये आपका हेल्प करता है। देन स्प्लीन, यहाँ पे स्प्लीन प्रेजेंट होते हैं, ये भी हेल्प करेंगे। Peyer's patches, bone marrow, bone marrow bone के अंदर प्रेजेंट होती है, लॉन्ग बोन्स के अंदर, अपेंडिक्स एंड लिम्फ नोड्स। ये कुछ सिस्टम्स हैं जो इकट्ठे मिलके आपको Immunity प्रोवाइड कराते हैं, यानी कि जब भी कोई भी बाहर का bacteria आपके बॉडी के अंदर एंटर करेगा तो ये यहीं पर कोशिश करेंगे इसको ट्रैप करने की और बाहर फेंकने की, ताकि ये आपकी बॉडी के अंदर घुस के आपको कोई परेशानी ना करे। अब आते हैं नेक्स्ट पे, human immune system. Immune, immune system, immunity जो है वो मेजरली दो पार्ट में डिवाइडेड है, एक होता है इनेट और दूसरा होता है एक्वायर्ड। इनेट Immunity को कहते हैं हम initial response. Initial response means first response, जो कि हमारी बॉडी से आया उसको बोलेंगे इनिशियल रिस्पॉन्स, और वो कौन देता है? इनेट देता है। सेकेंड इसका पार्ट में डिवाइडेड है एक्वायर्ड Immunity, इसे कहते हैं थर्ड रिस्पॉन्स। अब देखिए कैसे थर्ड बोलेंगे इसको। इनेट वाला जो है फर्स्ट रिस्पॉन्स है। इनेट इम्यून रिस्पॉन्स के अंदर आपकी जो स्किन है, स्किन एज अ बैरियर काम करता है। जब भी मान लीजिए किसी सरफेस पर कोई microorganism है और वो आपकी बॉडी के सरफेस पर आ गया है, आपको हार्म करने वाला है, तो उस टाइम पे कौन आपको प्रोटेक्ट करेगा? आपकी स्किन, आपकी आउटर लेयर आपको प्रोटेक्ट करेगी।
तो यहाँ पे लिखा है protection from the inside bacteria killing substances, ये अंदर की किलिंग करके उनको प्रोटेक्ट करता है बॉडी को। And first order of attack in lymphoid tissue, macrophages and killers. अब देखिए एक्वायर्ड, एक्वायर्ड लास्ट रिस्पॉन्स कैसे है, मींस कि सेकेंड और थर्ड रिस्पॉन्स, इसके अंदर व्हाइट ब्लड सेल्स जो होती हैं वो टैकल करते हैं पैथोजन। यानी कि आपकी बॉडी के अंदर जब घुस रहा था पैथोजन तो पहले तो वो बाहर की सरफेस पे होगा, तो बाहर की सरफेस पे उसको जिसने रोका और आपको बचाया उसे आप कहोगे इनेट। और जब अंदर घुसने के बाद, मान लीजिए वो पैथोजन अंदर चला गया, अंदर घुसने के बाद जो आपको बता, बचा रहा है उसको कहोगे आप एक्वायर्ड इम्यून सिस्टम, यानी कि इम्यून सिस्टम का एक्वायर्ड वाला पार्ट वर्क कर रहा है। आइए इसको डिटेल में पढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए आप डिटेल में, Immunity दो पार्ट में डिवाइडेड है, अभी मैंने बताया innate immunity and acquired immunity. Innate के अंदर स्पेसिफिक डिफेंस होता है और एक्वायर्ड के अंदर नॉन स्पेसिफिक डिफेंस होता है। इसमें देखिए ये फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस है and here it is second line of defence. First line of defence में क्या होगा, फिजिकल बैरियर्स, यानी कि स्किन एंड म्यूकस मेम्ब्रेन। अभी मैंने कहा कि जब भी आपकी बॉडी के सरफेस पर कोई भी पैथोजन आएगा जो आपको किल करने की कोशिश करेगा या आपको हार्म करने की कोशिश करेगा, तो आपकी स्किन जो है वो आप, आपको प्रोटेक्ट करेगी। एंड म्यूकस मेम्ब्रेन, म्यूकस की लेयर होती है, नोज में प्रेजेंट होती है और ये आपको प्रोटेक्ट करती है। जब भी आप इनहेल करते हैं एयर में, सिर्फ ऑक्सीजन को इनहेल नहीं करते आप, ऑक्सीजन के साथ कई सारी गैसेस होती हैं, मिक्सचर ऑफ गैसेस को इनहेल करते हैं, कई सारे डर्ट पार्टिकल, कुछ पैथोजेंस भी हो सकते हैं जिनको आप इनहेल कर रहे हैं। तो वो डायरेक्ट इनहेलेशन के दौरान आपके सीधा लंग्स में जाके इन्फेक्ट ना करे, तो उस टाइम पे म्यूकस आपकी हेल्प करता है, म्यूकस उनको ट्रैप कर लेता है और आपको बचा लेता है। अब आता है इसमें chemical barrier, anti microbial substances in body fluid such as saliva. Saliva भी बहुत हेल्प करता है, mucus, tears and gastric juices. Saliva सबको पता है माउथ में होता है, इसका काम क्या होता है, ये फूड को मिक्स करके उसको स्वेलो करने में हेल्प करेगा और भी कई सारे फंक्शन प्रोवाइड करता है, ये परफॉर्म करता है। और सलाइवा इसके साथ साथ ये आपको एक प्रोटेक्शन का काम भी कर रहा है कि जो भी चीज़ आ गई वो आपके सलाइवा में जाके फिर वो किल हो जाएगी, और अगर वो ज़्यादा हानिकारक है तो ही वो अंदर जाएगी। फिर आता है म्यूकस। म्यूकस, म्यूकस का काम क्या है, ट्रैप कर लेगा चीज़ों को और वो आपको अंदर हार्म नहीं होने देगा। टीयर्स, आँसू जो होते हैं हमारे, and gastric juices. Gastric juices सबको पता है स्टमक में प्रेजेंट होते हैं। इनका काम क्या होता है, stop infection before it enters the body. Body के अंदर जब ये एंटर करें तो ये इन्फेक्शन को स्टॉप करने का काम करता है, इसको घुसने नहीं देता है, और इसी को कहेंगे आप फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस, जो कि इनेट Immunity प्रोवाइड कर रहा है। अब आएगा सेकेंड लाइन ऑफ डिफेंस, ये भी बहुत ही मजेदार है और ये आपने बचपन में पढ़ा भी होगा। सेल्स के बारे में, कुछ सेल्स होती हैं सेलुलर डिफेंस, जैसे कि सेल्स का नाम है phagocytes, neutrophil, basophil, eosinophil and macrophage.
ये सारी सेल्स क्या करती हैं? ये सारी सेल्स आपकी हेल्प करेंगी जब भी आपकी बॉडी में कोई फॉरेन एंटीजन एंटर करेगा, आपको नुकसान पहुँचाने की कोशिश करेगा। And next is blood and lymph system, molecular defence, ये सारा कुछ रिस्पॉन्स कहलाता है सेकेंड लाइन ऑफ डिफेंस। अब आते हैं एक्वायर्ड Immunity की तरफ, यानी कि नॉन स्पेसिफिक डिफेंस। अब ये नॉन स्पेसिफिक डिफेंस का क्या काम है? ये कहेगा lymphocytes third line of defence, इसको कहेंगे हम थर्ड लाइन। यहाँ पे आपने पढ़ लिया फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस क्या है, जो फिजिकल बैरियर है, यानी कि आउटर लेयर पर जितनी भी चीजें प्रेजेंट है जो अंदर नहीं घुसने दे रही है वो। अब अंदर घुस गया, मान लो पैथोजन अंदर घुस गया, तो उस टाइम पे उसको और भी ज्यादा आपको हार्म ना पहुँचाने देने से बचाने वाले सेल्स जो हैं ये सब आएगा सेकेंड लाइन ऑफ डिफेंस। के बाद थर्ड लाइन ऑफ डिफेंस में आता है B cells and T cells. B cells humoral immunity and T cells cell mediated immunity. ये इनका काम होता है एंटीबॉडी को प्रोड्यूस करना। अब ये कहती हैं अब तू अंदर आ गया, अब एंटीबॉडी जगेंगी, एंटीबॉडी को खड़ा करता है और ये कहता है फाइट करो इनसे, ये फॉरेन है, फॉरेन एंटीजन को फटाफट हमारी बॉडी में से बाहर निकालो। अब आते हैं इन्नेट Immunity और अडेप्टिव Immunity के बीच में जो कुछ सेल्स प्रेजेंट हैं इनके बारे में। ये देखिए एपिथेलियल बैरियर, एपिथेलियल बैरियर के बारे में अभी अभी मैंने बताया, स्किन जो होती है इसकी आउटर लेयर पे ये प्रेजेंट होता है, तो उसका काम क्या है, माइक्रोब को ये अंदर घुसने नहीं देगा। फिर आते हैं यहाँ पे डेंड्रिटिक सेल। डेंड्रिटिक सेल्स को आप एसेसरी सेल्स भी कहते हो और ये एक्ट करते हैं as a messenger between innate and adaptive immune system के बीच में। कौन? Dendritic cell. इसके बाद आते हैं न्यूट्रोफिल। न्यूट्रोफिल का काम क्या होता है, फैगोसाइटोसिस फंक्शन परफॉर्म करना। देन आता है मैक्रोफेज। मैक्रोफेज भी इन्नेट Immunity में ही है, ये याद रखिएगा। मैक्रोफेज का काम है, ये एक स्पेशलाइज सेल्स है और bacteria का डिस्ट्रक्शन करने में हेल्प करता है। Then natural killer cells. Natural killer cells क्या होते हैं, इनको एनके सेल्स भी बोल सकते हैं आप। कई जगह पे एनके सेल्स भी लिखा देखेंगे तो वो सेम है, नेचुरल किलर सेल्स ही होते हैं। ये क्या करते हैं, कंट्रोल करते हैं कई type of tumour, microbial infections को। और ये कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं, bone marrow, liver, spleen etcetera, और भी बहुत सारी साइट्स हैं जहाँ पे ये मिलेगा। इसके बाद आता है कॉम्प्लीमेंट, हमारा complement system and natural antibody. ये सारे किसमें आते हैं, इनेट Immunity में। इसके बाद आता है अडेप्टिव Immunity और एक्वायर्ड Immunity. ओके, के अंदर आएँगे साइटोकाइंस। साइटोकाइंस क्या होते हैं, a large group of protein secreted by specific cells of immune system. और ये आपकी भी हेल्प करेंगे आपको पैथोजन से बचाने में, यानी कि वो कोई हार्म ना होने दे आपकी बॉडी। फिर आता है बी लिम्फोसाइट। लिम्फोसाइट्स पता है आपको, ये डब्ल्यूबीसी के ही सब डिवाइडेड पार्ट्स हैं। High affinity antibodies, antibodies help करती हैं। Helper T cell, cytotoxic T lymphocytes, ये सारी सेल्स इकट्ठे मिलके इतना सारा काम करती हैं और आपको बीमार होने से बचा देती हैं।
अब नेक्स्ट है एक्वायर्ड Immunity. एक्वायर्ड Immunity को थोड़ा सा डिटेल में पढ़ लेते हैं। Immunity you develop during your life, जो आप लाइफ में Immunity को डेवलप करते हैं वो एक्वायर्ड है। अब इससे पहले हमने इनेट पढ़ा था जिसमें आप स्किन वगैरह के बारे में पढ़ रहे थे। वो तो छोटा बच्चा जब पैदा होता है तभी से उसके बॉडी सरफेस पर स्किन होती है, स्किन होगी और कौन-कौन सी होती है, सारी लेयर्स होती हैं, म्यूकस मेम्ब्रेन होगा, टीयर होगा, जो कि उसको इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्ग करने में हेल्प करे। अब आते हैं एक्वायर्ड Immunity. तो ये दो पार्ट में डिवाइडेड है, active Immunity and passive Immunity. Active Immunity क्या है? This Immunity you develop after being expose to an infection और फ्रॉम गेटिंग अ वैक्सीन। ये आप किसी भी इन्फेक्शन के एक्सपोज में आने के बाद जो Immunity गेन करते हैं, जो Immunity आपके अंदर के एंटीबॉडीज एकदम जागृत होते हैं और वो कहते हैं अब लड़ना है, ये अंदर घुस आया है, इसको बाहर निकालो ये पैथोजन। और अदरवाइज या जब आपको वैक्सीन लगती है, जब भी आपको इंजेक्शंस लगते हैं, इंजेक्शन के थ्रू भी ये डेवलप होते हैं। अब इसको दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, एक है नेचुरल एंटीबॉडी और एक है आर्टिफिशियल। ये होती है नेचुरल एंटीबॉडी, जब आप किसी भी इन्फेक्शन का एक्सपोजर होता है या कोई भी bacteria मान लीजिए आपके बॉडी में एंटर कर गया, उस टाइम पे जो एंटीबॉडीज जगी, उस टाइम पे जो एंटीबॉडीज एक्टिव हुई और फाइट किया वो होंगी नेचुरल। और जो वैक्सीनेशन के बाद फाइट करने के लिए तैयार हुई एंटीबॉडी उनको कहोगे आप आर्टिफिशियल। इसी का दूसरा पार्ट आता है passive Immunity. Immunity you acquire from someone और समथिंग एल्स। Immunity जो आप एक्वायर करते हो किसी और चीज से और या किसी और चीज के द्वारा। इसमें भी दो पार्ट में डिवाइडेड है कि नेचुरल और आर्टिफिशियल। नेचुरल Immunity, नेचुरल नाम से ही पता चल रहा है, जो नेचुरली मिलेगी। जब बेबी होता है छोटा बच्चा तो वो मदर के मिल्क से फीड कराते हैं, तो मदर के मिल्क से उसको जो Immunity मिलती है वो नेचुरल Immunity. ऐसा आपने सुना भी होगा, छोटे बच्चे के लिए मदर का मिल्क बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि उससे Immunity मिलती है और उसमें कई तरह की एंटीबॉडीज भी प्रेजेंट होती है। नेक्स्ट आता है आर्टिफिशियल एंटीबॉडी। आर्टिफिशियल क्या है? Antibodies acquired from an immune serum medicine. जब आपको किसी मेडिसिन के थ्रू, सीरम मेडिसिन के थ्रू जब आपको Immunity मिलती है या आपके एंटीबॉडीज को जगाया जाता है कि अब फाइट करो आप, अब जाओ, अब वो पैथोजन अंदर आ रहा है, आपको फाइट करनी है, उस टाइम पे जो ये जगते हैं, एक्टिव होते हैं, उनको बोलोगे आप पैसिव Immunity का artificial antibody. Okay, I hope ये सारा कुछ अच्छी तरह से सुनने के बाद आपको ये समझ में आ गया होगा। कोई भी अगर आपको किसी भी तरह का डाउट हो तो प्लीज कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। And if you like this video, don't forget to share and subscribe the channel. Thank you.